पर कुम्भ होता है, जिसे देशी भाषा में कंधा या काद कहा जाता है, अंग्रेजी में इसे हम्प कहते हैं, इसके कुम्भ के अंदर सूर के तुनाडी होती है, वैदिक विज्ञान के अनुसार कहा जाता है, सूर के तुनाडी बहरी वातावरन से आवशक औशधिय पदार को ग्रहन कर उन्हें दुग्ध मूत्र और गोबर में उत्पन्न करती हैं जो अधिक से अधिक पौश्टिक गुणकारी एवं उपयोगी सिद्ध होते हैं इस नाडी की वजह से देशी गाय के मूत्र में तामबा और दूद घी में स्वन लवन पाए जाते हैं जिसकी कारण द इन प्रकार के पदार्थों की उपलब्धी गाय के दूद में होती है जैसे 6 प्रकार के विटमिन्स, 8 प्रकार के प्रोटीन्स, 25 प्रकार के खनीज, 21 प्रकार के अमीनोएसिद, 4 प्रकार के फासफोरस और 2 प्रकार के खुलुकोस इत्यादी ये सूरे केतु नाड़ी, सौरमंडल के सूरे, चंद्रमा, तथा भ्रमान के सभी चमकते या टिम्टिमाते तारों, ग्रहों, उपक्रहों की उर्जाओं, तथा प्रकाश की क्रिणों को ग्रहन करके गाय को प्रदान करती है, जिसके कारण देशी गाय से दूद, दही, घी, मो इवं गोबर जैसे अत्यदिक लाबकारी पदार्थ प्राप्त होते हैं, ये कुंभ, अत्वा कांध या कंधा, तथा सूरे केतु नाड़ी, विदेशी नसल की गायों में बिलकुल नहीं पाय जाते हैं, इनकी पीट सपाठ होती है, देशी गाय की गर्दन के नीचे लटकी नर्म एवं कोमल त्वचा होती है, जिसे गल कंबल कहते हैं, ये गल कंबल गाय को अत्यधिक तापमान से बचाती है, गाय तथा गाय द्वारा उत्पादित पदार्थों में प्रतिरोदक शम्ता को बढ़ाती है, ये गल कंबल विदेशी गायों में नहीं पाया जाता है, आमतौर पर लंबे होते हैं, जबकि विदेशी गाई के कान आमतौर पर छोटे होते हैं, देशी गाई के सिंग आमतौर पर लंबे एवं पिरामेड के अकार के होते हैं, जो वास्तविक तौर पर मजबूत बुनियाद का काम करते हैं, एवं भ्रमांडिय तरंगों को ग्रहन क उन्हें पंच गव्वे के लिए सही उर्जा में परिवर्थित कर देते हैं। ज्यादातर विदेशी नसल की गाय में सिंग होते ही नहीं है। कुछ नसल में पाए जाते हैं, लेकिन अत्यदिक छोटे आकार में, जिसके कारण भ्रह्मांड ये तरगों को ये क्रहन नहीं कर पाती है। देशी गाय का मुखमंडल गोलाकार होता है, जो दिखने में अच्छा लगता है। और विदेशी गाय का मुखमंडल चपता होता है, जो दिखने में भद्दा लगता है। देशी गाई की आवाज मधुर एवं मनमोहक होती है विदेशी गाई की आवाज करकरी एवं अप्रिय लगती है देशी गाई की खुरें छोटी होती है और जो एक दूसरे से काफी लगी होती है जो वातावरण के अनुसार सुरक्षा प्रदान करती है विदेशी गायों की खुरें काफी खुली और बड़ी होती हैं, जो वातावरण के अनुसार असंतोलित होती हैं वज्ञानिक दृष्टी से देशी गाय काफी बुद्धी शील होती हैं देशी गाय की प्रक्रती या स्वभाव में अपने बच्छडे के प्रती इसने और प्यार का बंधन इस पश्ट रूप से देखा जा सकता है विदेशी गाय वैज्ञानिक दृष्टी से बुद्धी शील नहीं होती हैं और ये अपने बच्छडे से लगाव नहीं रखती होती है जिसके कारण वो भारत के किसी भी मौसम के अनुकूल अपने को ढालने में सक्षम नहीं होती है देशी गाय में शाररिक शक्ती और स्फूर्ती अत्यधिक होती है जिसके कारण बगैर ठके काफी दूर तक विचरण कर सकती है विदेशी गाय में शाररिक शक्ती और स विशेश अंतर पाया जाता है। देशी गाय चारों ओर सकारात्मक उर्जा फैलाती है। जिससे वातावरन शुद्ध एवं शांति पूर्ण हो जाता है। जबकि विदेशी गाय में ये उर्जा नहीं होती है। भारतिय कुम्व या कांधे वाली गाय अक्सर सफेद रंकी पाई जाती है। देशी गाय आमतोर पर कम मात्रा में खाना खाती है। और संतोलित मात्रा में पाने पीती है। इस प्रकार कम एंटिबाटिक्स के सेवन करने से देशी गाय में प्रतिरोधक शम्ता अधिक होती देशी गाय से उपलब्ध पंच गव्य वास्तविक रूप से शुध एवं सुगंधित होते हैं जबकि विदेशी गाय का पंच गव्य उत्तेजक, मलजनित, दुरगंध और गंदगियों से भरा होता है देशी गाय कीट पतंग जैसे जीवों से मुक्त रहती है और मुक्त ही चरती है मक्खी एवं मच्छरों को भगाती है इसका कारण देशी गाय के शरीर में अंदरूनी ग्लेंट से पैदा होने वाली तैलिय पदार्थों जैसी फिसलन होती है जिससे इनका शरीर साफ सुथरा रहता है जबकि विदेशी गाय गंदी रहती है और मक्खी मच्छर उसके चारों और भिन भिनाते रहते हैं ये बात इस पश्ट लिये है कि भारत्य देशी गाय देखने में चमकदार और तेजस्वी लगती है जबकि विदेशी गाय डरावनी और गुस्यली लगती है देशी गाय की पीठ सुन्दर और गोलाकार होती है जबकि विदेशी गाय की पीठ कुछ अजीब सी कोण आकरिती की होती है भारतिय देशी गाय का गोबर एक प्रकार की पतली परत से धका होता है जो सुगंधित लगती है, जबकि विदेशी गाय का गोबर दुरगंधित होता है, देशी गाय का दुग्ध जिसे संकेतिक शब्द में एटू कहा जाता है, मनुष्य के लिए सदा, सेवनिय तथा स्वास्थेवर्धक होता है, और विदेशी गाय का दुग्ध जिसे संकेतिक शब्द में A1 कहा जाता है सेवन में संधे और प्रश्न जनक है यहाँ पर पहले हमें ये समझ लेना चाहिए कि A2 दूद और A1 दूद क्या है जीब विज्ञान के अनुसार भारतिय देसी गाई के 209 तत्व के DNA में 67 पद परिस्थत ऐमिनो एसिद प्रोलीन पाया जाता है किसी कारणवश जब गाई के DNA में प्रोलीन एमिनो एसिद हिस्टिदिन के साथ उत्परिवर्तित हो गया तो इस प्रक्रिया को म्यूटेशन कहते हैं भारतिय देसी गाई के दूद में प्रोलीन अपने स्थान 67 पर बहुत द्रड़ता से आग्रह पूर्वक अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थत अमिनो एसिद आईसोलियोसीन से जुड़ा रहता है परंतु जब प्रोलीन के स्थान पर हिस्थिदीन आ जाता है तब इस हिस्थिदीन में अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थत आईसोलियोसीन से जुड़े रहने की प्रभल इक्षा नहीं पाई जाती इस इस्थिदी में ये अमीनो एसिद हिस्थिदीन मानव शरीर की पाचन क्रिया में आसानी से तूट कर बिखर जाता है इस प्रक्रिया में एक साथ अमीनो एसिद का छोटा प्रोटीन स्वच्छंद रूप से मानव शरीर में अपना अलग स्थिद्व बना लेता है इस साथ अमीनो एसिट के प्रोटीन को BCM7 यानि बीटा कासो मोर्फिन 7 नाम दिया जाता है BCM7 एक अफीम परिवार का नशीला तत्व है जो मानव स्वास्थे पर अपनी श्रेनी के दूसरे अफीम जैसे ही नशीले तत्वों जैसा दुश प्रभाव डालता है जिस दूद में ये विशहला मादक पदाग BCM7 पाया जाता है उस दूद को A1 दूद का नाम दिया गया है ये A1 दूद उन विदेशी नसील की गायों में पाया जाता है जिनके DNA में सरसट स्थान पर प्रोलीन ना होकर हिस्तिडीन होता है भारतिय देसी गाय के दूद में BCM7 नाम का विशैला मादक तत्व नहीं पाया जाता इसलिए इसे A2 दूद कहा गया है हाल ही में National Bureau of Animal Genetic Research ने बयान दिया है कि भारतिय देसी नसल की गायों का दूद उत्तम गुनवत्ता से भरपूर है शोध कारें को प्रमानित करने के लिए वैज्यानिकों ने देसी नसल की गायों का व्यापक विशलेशन किया और बताया कि भारतिय देसी नसल की गाय उत्तम गुन संपन दूद प्रदान करती है जबकि विदेशी गायों के दूद में मानव स्वास्थे के लिए उत्तम गुंड नहीं पाय जाते A2 दूद में अधिक मात्रा में ओमेगा 6 फैटी एसिट यानि ओमेगा 6 चर्बी अमल पाया जाता है भारतिय देशी नसल की गाय पून तहा A2 दूद उत्पन करती है जिसमें कम मात्रा में BCM7 पाया जाता है जबकि विदेशी गायों में इसकी मात्रा अधिक रहती है और ये गाय A1 दूद ही उत्पन करती है A1 दूद मनुष्य की शरीर में पहुँचकर दो या अधिक प्रकार के अमीनो एसिट उत्पन करता है जिने हम टेप्टाइड या BCM7 कहते हैं ये मानव शरीर के अंदर पहुँचकर गंभीर बिमारियों को उत्पन करते हैं एक लिटर एवन दूद में 24-32 ग्राम कैसीन पाए जाते हैं और जिसमें 9-12 ग्राम BCM7 लगभग 2 चाय के चम्मच पाए जाते हैं जो शरीर के लिए हानिकारक हैं भारतिय देसी गाय के दूद में अत्यधिक मात्रा में पौश्टिक तत्व पाए जाते हैं जैसे साइटोकाइन्स और उप्योगी खनेच तत्व जो शरीर के लिए बढ़ती शक्तियों को प्रदान करते हैं मानव शरीर के लिए आदर्श पून कैलशियम और मैगनिशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में दो अनुपात एक होनी चाहिए जबकि एवन दूद में कैलशियम और मैगनिशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में दस अनुपात एक है जो मानव शरीर के लिए अत्यधिक खाने का रख है मैगनिशियम शरीर के लिए इस्थिर्ता वस्संतुलन का काम करता है पाचन शक्ति को बढ़ाता है खोन में नियमित रूप से तरलता तथा प्रवह कायम करता है मांस पेशियों में भी परिवर्तन शील प्रक्रिया को चालू रखता है जब मानव शरीर में कैलशियम अधिक मात्रा में हो जाता है तो शरीर कमजोर और स्थूल हो जाता है ये मनुशे के रक्तचाप को अन्यमित कर देता है जिससे किसी को भी हार्ट अटैक या हार्ट फेल हो सकता है मेंगनीशियम मानव शरीर के लिए अति आवश्यक है क्योंकि इसकी प्रक्रिया में 300 से अधिक उपकारी प्रक्रिया संतुलित अवस्थाओं में चलती रहती है इसलिए मेंगनीशियम को वैज्यानिकों ने नाम दिया Catalyst of Life यानि जीवन स्थूर्ती एवन दूद में मेंगनीशियम की मात्रा हमेशा कम होती है एवन दूद के सेवन से मानव शरीर में गंभीर बिमारिया उत्पन हो जाती है जैसे Acne, Eczema, Upper Respiratory, Infections, Asthma, Allergies, Bronchitis, Diabetes, Cardiac Problems, Mental Disorders, Parkinson's, Multiple Sclerosis, Obesity, Schizophrenia, RTO Sclerosis and Intolerance Bloating Catalyst of Life